हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो स्वागत है आपका मेरे यूटूउब चैनल सोनम केयर में और मैं हूँ सोनम तो आज मैं बताने जा रही हूँ मशरूम मसाला मशरूम बहुत अलग-अलग तरीके के होते हैं आज में जो mushroom यूज़ करने जा रहे हूँ वो है ओस्टर mushroom तो आप देख सकते हो इसे न सीप mushroom भी बोलते हैं क्योंकि ये बिल्कुल सीप की तरह होता है इसका आप सेप देख सकते हो सीप की तरह है तो इसमें न काफी जादा protein, minerals, nutrition होते हैं जो हमारे health के लिए काफी जादा benefit ह इसमें आपको जितना पनीर हो गया, non-based हो गया इसमें जितने protein होते हैं उससे भी कहीं जादा इसमें protein की मातरा होती है तो ये बहुत जादा नाजुक होती है बट आप इसकी नजाकत पे नाजाएं क्योंकि ये काफी जादा protein से भरा हुआ है तो आज हम इसे बनाने जा रह क्योंकि बहुत जादा सॉफ्ट होता है तो आप इसे कट करने के लिए कोई मतलब चाकू कैची का यूज ना करें तो हाथों से ही बहुत अच्छे से अलग हो जाता है तो मैंने ये पूरे निकाल लिए हैं अब इसको मैं अच्छे से वाश कर लूँगी तो एक बॉल में न कडाही लेते हैं तो कडाही में कुछ मसाले को हम भूनेंगे तो इसके लिए दो तीन हमने लाल मिर्श लिया है जीरा सॉफ और दो तीन चमच धनिया खड़ा धनिया है ये मसालों का नाम में नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में डाल दूंगी आप चेक कर लेना इसको बस हल फिर इसे हम निकाल लेंगे निकालने के बाद जब ये ठंडा हो जाए तो इसको थोड़ा सा हम बस हलका पिसेंगे जादा नहीं थोड़ा दरदर पिस लेंगे इसे इन मसालों का यूज हम लास्ट में करेंगे तो अब हम इसमें तेल डालेंगे आप कोई भी ऑईल यूज कर सकते हो जो आप खाते हो तो इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे जिसे तेज पत्ता एक बड़ी काले इलाइची थोड़ी से लॉंग ये जब हलका सा चटक कि यह वो में दुक going मैंस क्या हुए बिल्कुल रालेंगे प्यास कि मैंने बहुत बार की काटलिया थे हैं तो दो मीडियों मीडियम साइज के प्यास थे सैंब और घटशी लिया है नाम आप मैंना 1 चमच कस्मीरी लाल Haare में आप में साइड में में ब्हुता दूंगी भी तो मीडियम साइज के टमाटर को मैंने पीस लिया था तो अच्छे से मिला लेंगे हम धकने के बाद आप इसे देखो अलग से ओयल भी रिलीज हो गया है तो मसालों को हलका हलका भूनेंगे आप जादा स्लो आच भी ना करना और जादा हाई फ्लेम भी नहीं मीडियम आज पे तो जो हमने मसाले को हलका सा दरदरा पीस लिया था उसमें से तीन चमच में इसमें डाल दूँगी उसे मिक्स कर लेंगे और अपने टेस्ट के नुसारा आप नमक यूज कर लेना मैं यहां दो चमच नमक यूज कर रही हूं और मसाले को अच्छे से मिला लेंगे इसे ढख दो पांच मिनट के बाद आप बीच मेच में अपना धकन खोलके आप देखते रहना क्योंकि फ्लेम सबका अलग अलग होता है तो आप देख सकते हो मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो इसमें जो हमने मश्रूम को दोकर होती है क्योंकि बहुत जल्दी यह पक जाते हैं इसको ढग देंगे मश्रूम से पानी अपने आप रिलीज होता है तो आप देख सकते हो हलका हलका पानी रिलीज हो गया है बट मुझे हलका सा और ग्रेवी चाहिए तो मैं थोड़ा सा पानी यूज कर रही हूँ आप इसको अगर आप वेट लूज कर रहे हो तो हमारा मस्रूम बिल्कुल रेडी हो गया है कोई ज्यादा महनत नहीं लगा तो अब हम इसे प्लेटिंग करेंगे तो यह रहा हमारा फाइनल मश्रूम मसाला बनके रेडी हो गया है और आपको यह रेशिपी कैसी लगी आप मुझे कमें एंड बॉक्स में जरूर बताना और अगर आप मेरे चैनल पे नहीं आये हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड लाइक करना एंड अपने फ्रेंड फैमली को शेयर करना तो मिलती हूँ इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में बाबाई